हेलो दोस्तों, मेरा नाम अभिषेक है। आज इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं topology के बारे में। देखिएगा, topology नाम से डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। topology एक सिस्टम है कंप्यूटर्स को आपस में जोड़ने का, ठीक है ना। ये network topology हम पढ़ेंगे जो computer में आप internet पढ़ते हैं उसमें लैन मैन when रहता है। तो जो लोकल एरिया नेटवर्क है उसमें आप यूजली कई तरह से नेटवर्क को आपस में जोड़ने का तरीका आप ढूंढ लेते हैं और इन्हीं तरीकों को topology यूजली आप बोलते हैं। देखिएगा, सामान्यतः 5 तरह की topology होती है, हम सभी के बारे में आपके सामने बात करते जाएंगे। आप computer का कोई भी कोर्स DCA PGDCA कर रहे हैं आपके लिए इंपॉर्टेंट है, या फिर किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं फिर भी ज़रूरी होता है। और साथ ही साथ अगर आप मान लीजिए कोई computer पे बिजनेस करेंगे, बाद में काम करेंगे, तो भी ये आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी रहता है। तो देखिएगा, topology आप समझ चुके हैं कि अरेंजमेंट ऑफ नेटवर्क computer को जैसे आप बहुत सारे जोड़ते हैं तो उनको किस हिसाब से जोड़ें, कौन सी स्थिति में जोड़ें, उसी को आप topology बोलते हैं। तो देखिएगा, पहला होता है मेश topology. और topology का फायदा क्या हो जाता है कि जो computer आपस में जुड़े होते हैं उनका डेटा आप एक दूसरे में आसानी से आप कहीं ना कहीं ट्रांसफर करा सकते हो या कम्युनिकेट करा सकते हो। तो मेश topology में क्या होता है ना कि जितना भी आपका ये computer है, 1 है, 2 है, 3 है, 4 है, जितने भी हैं, एक computer सभी दूसरे computer से जुड़ा रहेगा, ठीक है ना। अब इसके लिखने के लिए आते हैं कि एडवांटेज और डिसएडवांटेज क्या है। तो ये महंगा होगा, ये होगा, आप सभी में लिख सकते हैं। ये अगर कोई पॉइंट ना मिले तो वैसा आप मेंशन कर सकते हैं। लेकिन देखिएगा रियल में होता क्या है कि इसका फ़ायदा क्या रहता है ना, इसमें ये रहता है कि जो भी डेटा रहेगा एक फाइल में तो लगभग आप सभी computer में सभी फाइल्स आप देख सकते हैं, ठीक है ना। तो काफ़ी अच्छा हो जाता है। और इसके अलावा अगर आप और जानना चाहें कि लाइक इसमें क्या दिक्कत रहती है कि मान लीजिए कोई खराबी हो गई ना तो उसे ढूंढना काफ़ी मुश्किल होता है और कॉस्टली सच में होता है, ठीक ना, और जिसे मैनेज करने में काफ़ी दिक्कत भी जा सकती है। तो ये हो जाता है मेश topology में। दूसरा हो जाता है दोस्तों स्टार topology. स्टार में क्या हो जाएगा ना कि देखिएगा बीच में आपका एक hub रहेगा, मतलब एक सर्वर computer रहेगा जहां से बकाया सिस्टम्स मैनेज होंगे, ठीक है ना। ये जो topology है ये सिर्फ computer को जोड़ने का काम नहीं करता, इसमें एक सर्वर रूम रहता है। आप जहाँ पे एग्जाम सेंटर पे भी जाएं या फिर कहीं पे अगर मान लीजिए कोर्ट है वहाँ पे कोई काम हो रहा होता है, वहाँ पे एक सर्वर रूम रहता है, तो वहीं से ये चीज़ें मैनेज होती हैं और एंड वहाँ पे topology का रियल मायने समझ में आता है। तो देखिएगा स्टार topology में क्या हो जाता है कि आपका बीच में hub रहेगा या बीच में जो मेन एडमिनिस्ट्रेटर computer रहेगा वो रहेगा और बकाया आपके क्लाइंट कंप्यूटर्स रहेंगे, ठीक है ना। तो इसमें होता क्या है कि अगर मान लीजिए बीच में कोई सर्वर में खराबी गई ना, बीच वाला अगर कोई सर्वर computer पे खराबी हुई, टेक्निकल प्रॉब्लम गई, तो बकाया सब के सब जितना भी है उसमें नुकसान हो जाता है या फिर उन सब का एक साथ ही काम रुक जाता है। और बकाया जो है इसमें आसानी क्या है, एडवांटेज क्या है कि यार ये आसानी से स्थापित किया जा सकता है, ये कम कॉस्टली है क्योंकि इसमें ज़्यादा वायर की या केबल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, तो ये आप समझ रहे हैं। तीसरा क्या है दोस्तों, बस topology. बस topology में क्या है ना कि आपका जो एक मेन जो केबल रहेगा, मेन सर्वर का रहेगा, वो एक बड़ी सी केबल रहेगी, उसमें जो बकाया नोड्स हैं, मतलब एक सिस्टम यहाँ, दो सिस्टम यहाँ, तीन सिस्टम यहाँ, और जो सर्वर का जो मेन कम्युनिकेशन है वो एक मेन केबल से होगा, ठीक है ना। तो इसका आप क्या बेनिफिट है, क्या नुकसान आप बता सकते हैं? मतलब यही है कि सर्वर से सभी computer एक केबल के द्वारा जुड़े होते हैं और इसमें ज़्यादा कॉस्ट की कोई ज़रूरत पड़ती नहीं है। लेकिन नुकसान क्या हो सकता है, मेन अगर केबल में कोई प्रॉब्लम गई ना तो मान लीजिए पूरा आपका ये जो topology, पूरा जो नेटवर्क है वही बिगड़ जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों यहाँ पे रिंग topology. अब देखिएगा यहाँ पे ये जो लिखा है ना सभी के बारे में कि आप इसकी उपयोगिता और इसके जो प्रॉब्लम्स हैं उनके बारे में बताइए, तो ये आप अपने तरीके से लिख सकते हैं। आप उतना विचार करिएगा कि अगर आपके पास ऐसा कोई नेटवर्क सिस्टम है तो उसमें क्या प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, ठीक ना। रिंग topology में क्या हो जाता है ना, देखिएगा कि आपका जितना भी स्टेशन है, अब यहाँ पे स्टेशन जो है इसे आप computer, सर्वर या जो भी आप डिवाइस नाम देना चाहें दे सकते हैं। आप इस वाले topology का प्रयोग करके आप ऐसे कंप्यूटर्स को भी ऐड कर सकते हैं, किसी में आप सर्वर computer को भी मतलब आप एज्यूम कर सकते हैं, ठीक ना। तो यहाँ पे मान लीजिए कंप्यूटर्स हैं, आप उनके ऐसे इस टाइप केबल से आप जोड़ते हो, ठीक है ना। कई बार दोस्तों आप MP online में जाते होगे, कहीं पे भी जाते होगे, आप देखे होगे 2-3 computer आपस में ऐसे जोड़े रहते हैं, या कोई प्रिंटर जोड़ा है इंसान, ठीक है ना, दो computer से एक ही प्रिंटर को जोड़ा है, तो topology का ही प्रयोग करता है। सही बताऊं, वायरलेस topology भी अब है अवेलेबल है, ठीक है ना। तो computer को जोड़ने का या फिर आपके डिवाइसेस को जोड़ने का जो आजकल काम है वो वायरलेस के तौर पे भी हो रहा है। तो बाय the way जो टोपोलॉजीज ये वाले हैं, ये कौन सी हैं, ये वायर्ड topology है, ठीक है ना। तो रिंग में क्या हो जाता है, किसी एक में कोई प्रॉब्लम गई, ठीक है ना, तो कम्युनिकेशन बकाया से टूट गया, कुछ इस तरह से हो गया। तो और इसके अलावा ये इजी रहता है, जो इजी रहता है मतलब कि इसका जो डेटा अगर किसी में खराबी गई तो आप समझ जाओगे कि यहाँ पे प्रॉब्लम है, जैसा भी है ये आसानी से आप मेंटेन कर सकते हो। लेकिन बीच में अगर मान लीजिए कोई आप जोड़ना चाहें तो वहाँ पे कहीं ना कहीं दिक्कत आ जाती है कई बार ऐसे अगर आप topology का यूज करते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे है चीप टू इंस्टॉल, मतलब सस्ता ही रहता है और आप इसे बाद में बढ़ा भी सकते हैं। और जो दूसरी बात मैंने अभी बोला कि अगर बीच में कहीं जोड़ना चाहें या किसी को हटाना चाहें तो कई बार आपके लिए प्रॉब्लमेटिक हो सकता है, आपको दिक्कत दे सकता है। फाइनल है ट्री topology यार, इसमें क्या होता है, हायरार्की टाइप का रहता है। एक सेंट्रल hub है, सिस्टम जुड़े हैं इसके अंडर, या फिर यह सिस्टम अगर नहीं भी है, मान लीजिए आपका एक computer यहाँ पे है, इस computer से आप दो computer पे फाइल दे रहे हैं, ठीक है ना, और उनसे आप औरों को आप computer को अगर आप जोड़े हैं तो इस हिसाब से वर्क करता है, तो इसे बोल देते हैं आप ट्री topology. और इसमें क्या दिक्कत हो सकती है, अगर मान लीजिए इस वाले सिस्टम में कोई खराबी गई तो बकाया ये इसके थ्रू तो कम्युनिकेशन कर रहा है, इसमें खराबी गई तो इसका कम्युनिकेशन बिल्कुल परमानेंटली बंद हो जाएगा जब तक आप इसे सुधारेंगे नहीं। तो ये थोड़ी मतलब इस तरह से है। इसके अलावा इसमें जो है कॉस्ट है ये भी ज़्यादा हो जाता है। तो देख लीजिए यहाँ पे जो प्रॉब्लम्स है, तो अगर सेंट्रल hub फेल हो जाता है तो पूरा सिस्टम ही फेल हो जाएगा, और the cost is high because of cabling, cable ज़्यादा लगता है, ठीक है ना। और इसके अलावा जो इसके फ़ायदे हो जाएंगे, it allows more devices to be attached, मतलब डिवाइस आप कितनी भी जोड़ सकते हो, कितने भी आप hub बना सकते हो। तो इस पूरे सिद्धांत में वर्क करता है।
देखिएगा, हमने जान लिया है कि आखिर ये आपका जो topology है या सिस्टम्स को आपको आपस में ऐड करने का है वो क्या होता है। लेकिन अब मैं इन फाइनल थोड़ी बात कर लेना चाहूँगा इंट्रानेट के बारे में, ठीक है ना। इंट्रानेट जो होता है, लैन मैन वैन जितना भी इसके तीन पार्ट्स हैं आप बोल सकते हैं, इस तरीके पे वर्क करता है। तो इंट्रानेट और internet में अंतर पता है क्या रहता है? internet हो जाता है आपका पूरी दुनिया के लिए या फिर बहुत बड़े क्षेत्र के लिए। कहीं कहीं अगर बैन कर दिया जाए कोई वेबसाइट तो मैं उसकी बात नहीं करता। बकाया internet पूरी दुनिया के जो कंप्यूटर्स हैं उनको आपस में एक प्रोटोकॉल के तहत जोड़े रहता है। और जो इंट्रानेट है वो लोकल एरिया नेटवर्क के मैनेलीवर करता है। और लोकल एरिया नेटवर्क का मतलब आप कोई स्कूल हो जाए, कॉलेज हो जाए, कोई आपका सिटी हो जाए, कस्बा हो जाए, ठीक ना, तो उस एरिया उस आधार पे वर्क करता है। मतलब internet बहुत बड़ा, मान लीजिए ये पूरी स्क्रीन अगर ये internet है और इतने के लिए एप्लीकेबल है आपका computer नेटवर्क आपस में जोड़ने का, तो जो आपका इंट्रानेट हो जाएगा ना वो लगभग इतने पार्ट को आप इंट्रानेट बोल सकते हैं, अगर वही वाला सिस्टम यहाँ पे internet जैसा कोई एप्लीकेबल है तो, ठीक ना। तो देखिएगा दोस्तों, ये जितना भी आप computer पे पढ़ते हैं, जितना भी आप ये टोपोलॉजीज के बारे में पढ़ रहे हैं, इन सब का प्रैक्टिकल भी होता है, इन सब का आप प्रैक्टिकल प्रयोग भी देखते हैं, चाहे आप छोटी मोटी संस्था में जाएं, चाहे आप बड़ी बड़ी संस्थाओं में जाएं। और इंट्रानेट का जनरली प्रयोग इसलिए होता है, जो इंट्रानेट है, ताकि बाहरी कोई इंसान उस पर इंटर न कर पाए और किसी भी प्रकार का साइबर अटैक ना हो पाए। जनरली जो बड़ी बड़ी संस्थाएं हैं, लाइक मान लीजिए इसरो हो गया या फिर DRDO हो गया या भारत की कोई खुफिया एजेंसी हो गई, वो खुले internet का प्रयोग जनरली ही करते हैं, वो नहीं करते। वो अगर उनका कोई स्पेशल प्रोजेक्ट चल रहा है तो वहाँ पे वो internet का ही प्रयोग करते हैं। दोस्तों आप हमारे साथ बने रहिएगा, हम ऐसे ही यूजफुल वीडियोज आपके सामने लाते रहेंगे, आपको बहुत मजा आएगा। आप साथ बने रहिएगा, धन्यवाद।